इमाचल प्रदेश के कित्तो और जिले में लड़कियों की कमी के कारण उनकी साधी पांच भाईयों से की जाती है यहाँ पर एक ही छट के नीचे रहने वाली लड़की उसके पांच भाईयों से परमपरा अनुसा साधी करवा दी जाती है और इसके बाद वो विवाहित जीवन जीते हैं इसके अलावा लड़की के किसी एक पती की मृत्ती होने पर उसे सोक मनाने नहीं दिया जाता कि तोड में विवा की परंपरा भी अजीब तरीके से निभाई जाती है यहां लड़की के परिवार वाले लड़कों के बारे में पुरी तरह जानकारी लेते हैं विवा के समय सभी भाई दुले के रूप में आते हैं यहां महिलाओं को ही घर की मुखिया माना जाता है संतान की देखभाल से लेकर घर चलाने की सारी जिम्मेदारी औरतों की होती है यहां पर परिवार की सबसे बड़ी इस्त्री को गोयने और उसके सबसे पड़े पती को गोतेस कहा जाता है यहाँ पुरुस दुखी होने पर सराब और तंबाको के सेवन करते हैं जबके महिलाएं दुख में गीत गाती है